जब से पहलवानों का मुद्दा छिड़ा है तब से ही आपने एक शब्द बार बार सुना होगा, खाप पंचायतें। आखिर यह खाप पंचायत होती क्या है? जैसे ही पहलवान बृजभूषण शरण मामले में खाप पंचायतों ने 9 जून का अल्टीमेटम सरकार को दिया, उसी वक्त गृह मंत्री अमित शाह से पहलवानों की रात को मुलाकात हो जाती है। आखिर ऐसा क्या हो गया था जो सरकार इतना दबाव में आ गई? क्या होती है खाप पंचायतें? 600 साल पुराना इनका इतिहास क्यों है? क्यों इन पर तुगलकी फरमान देने जैसे संगीन आरोप लगते हैं? और ये पंचायतें सरकारों को झुकाने का काम भी करती थी। पहलवानों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ी दिखाई दे रही खाप पंचायतों के बारे में आज जानेंगे आज के इस एसएनए में। नमस्कार, स्वागत है आपका एसएनए में। भारत आज का वो शो जो खबरों का विश्लेषण करता है, इसीलिए प्यार से इसे Special News एनालाइज कहते हैं। एक गोत्र या बिरादरी के सदस्यों का समूह। कनाडा में professor M C Pradhan the journal of Asian studies में लिखते हैं कि खाप के बारे में, खाप एक गोत्र या जाति बिरादरी के सदस्यों का समूह होता है। इनमें एक क्षेत्र या कुछ गांव के उस जाति से जुड़े लोग शामिल होते हैं। उस जाति के बुजुर्ग, अनुभवी, सामाजिक और दबंग लोग इन खापों का नेतृत्व करते हैं। इन खापों के प्रधान एक परिवार या वंश के ही लोग होते हैं, जबकि किसी मुद्दे पर सार्वजनिक फैसला लेने के लिए किसी खाप के प्रधान सभा बुलाते हैं तो इसे khap panchayat कहते हैं। करीब 600 साल पहले शुरुआत हुई। कई दस्तावेजों में जिक्र पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ की सीनियर रिसर्चर रितिका ठाकुर के अनुसार खाप पंचायतों की शुरुआत 14वीं सदी के दौरान हुई थी। इसके अलावा कानूनी कागजों में खाप शब्द का प्रयोग पहली बार 1890-91 में जोधपुर की जनगणना रिपोर्ट में किया गया था, जो धर्म और जाति पर आधारित थी। कुछ एक्सपर्ट मानते हैं कि खाप शब्द संभवतः शक भाषा के खतब से लिया गया है, जिसका अर्थ एक विशेष कबीले द्वारा बसा हुआ क्षेत्र होता था। पहली खाप से 84 गांव के लोग जुड़े हुए थे। 1950 में पश्चिमी यूपी के मुजफ्फरनगर जिले के सोरम में हुई khap panchayat का जिक्र कई रिसर्च पेपर में मिलता है। आजादी के बाद हुई इस सर्व khap panchayat के प्रधान बिंद्रा निवास गांव के चौधरी जवान सिंह गुज्जर थे। इस khap panchayat में पुनिया वाला गांव के ठाकुर यशपाल सिंह उप प्रधान थे, जबकि सोरेम गांव के चौधरी काबुल सिंह इसके मंत्री थे। जिन तीन लोगों के नेतृत्व में इस पंचायत का आयोजन हुआ, उनमें चौधरी काबुल सिंह एकमात्र जाट थे। हालांकि पिछले कुछ सालों में जाटों का दबदबा खाप पंचायतों में बढ़ा है, इसलिए कई बार खाप पंचायतों को सीधे जाटों से ही जोड़कर देखा जाता है।
खाप मुख्य रूप से तीन काम करते हैं, आप समझ लीजिए कौन से काम। पारिवारिक और गांव के विवादों को सुलझाना, समाज के लोगों के बीच आपसी भाईचारे और विश्वास को बनाए रखना, अपने क्षेत्र और लोगों को किसी भी बाहरी हमले से बचाना, जो शायद देश आजाद होने के बाद अब इसकी आवश्यकता नहीं रही है। देश में इस वक्त 300 से ज्यादा खाप एक्टिवेट है। Haryana के झज्जर जिला निवासी धनखड़ खाप के प्रधान ओम प्रकाश धनखड़ का कहना है कि देश में इस समय करीब 300 खाप हैं, जिनमें से ज्यादातर खाप नॉर्थ इंडिया के यानी उत्तरी भारत के हैं। ये खाप मुख्य रूप से देश के पांच राज्यों Haryana, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, राजस्थान, उत्तराखंड में एक्टिव है। धनखड़ का कहना है कि गोत्र पर आधारित गठवाला खाप, दलाल खाप, पुनिया खाप, सांगवान खाप, दहिया खाप आदि अपने गांव और आसपास के मामलों को खुद ही सुलझाते हैं। इन खापों का सौ से ज्यादा गांव में असर है। उन्होंने बताया कि ज्यादातर khap panchayat जाट इलाके में एक्टिव है। जाटों के अलावा गुज्जर, मुस्लिम और राजपूत समुदाय के लोगों की भी अपनी खापें होती है। Haryana, पश्चिमी यूपी समेत देश के पांच राज्यों में खाप समुदाय का काफी ज्यादा असर है। इसकी दो मुख्य वजह है। समुदाय और समाज के स्तर पर होने वाले पारिवारिक जगह, जमीन और दूसरे विवादों को खाप सही पर समय पर सुलझा देती है। इससे विवाद थाने और कोर्ट नहीं जाते। ये पहली वजह है। खाप के फैसले को मानने के लिए सामाजिक दबाव होता है। समाज और अपने समुदाय में रहने के लिए लोगों को खाप के फैसलों को मानने के लिए मजबूर या फिर बाध्य होना पड़ता है। यानी सामाजिक प्रभाव ये खापें डालती है। खाप प्रधान ज्यादातर मामलों में सोशल बायकॉट, आर्थिक जुर्माना व अन्य तरह के जुर्माने लगाते हैं। हालांकि खाप पर कई बार दूसरे जाति और धर्म में शादी करने पर विवादित फैसला सुनाने के आरोप भी लगते हैं। उसी वजह से खाप के विरोधी इसे कंगारू कोर्ट भी कहते हैं। हालांकि खाप नेता इस तरह के आरोपों को गलत बताते हैं। खाप नेता अब हिंदू मैरिज एक्ट में बदलाव की मांग कर रहे हैं। उनका कहना है कि वो अंतरजातीय विवाह के खिलाफ नहीं है, लेकिन एक गोत्र और एक गांव में शादी करने पर रोक लगनी चाहिए। खाप पंचायतों के विवादित फैसले। अब आपने भी कहीं ना कहीं जरूर सुना होगा कि खाप पंचायतों के तुगलकी फैसले आए हैं। आज बता देते हैं कि इतिहास में कौन-कौन से ऐसे बड़े फैसले थे जिन पर खाप पंचायतों की साख पर धब्बा लगा, उन पर उंगलियां उठी। पहला मामला, रेप रोकने के लिए पंद्रह साल की उम्र में शादी कर दी जाए।
जुलाई 2010 में Haryana की सर्व खाप जाट पंचायत ने कहा कि लड़कियों की शादी के लिए उनके बालिग होने का इंतजार नहीं करना है, उनकी शादी अब 15 साल में ही कर देनी है। रेप की घटनाओं में हो रही बढ़ोतरी पर अंकुश लगाने के लिए यह आदेश जारी किया गया। दूसरा मामला, लड़कियों को जींस पहनने से मना किया। अगस्त 2014 में मुजफ्फरनगर के सोरम गांव में हुई एक khap panchayat ने लड़कियों की जींस पहनने, उनके फोन और इंटरनेट यूज करने पर बैन लगाया था। कुछ लड़कियों के घर से भागने के बाद समाधान के रूप में यह ऐलान किया गया था। तीसरा, भाई की सजा बहनों को दे दी गई। बात अगस्त 2015 की है। बागपत में हुई एक khap panchayat ने दो बहनों के साथ रेप करने और उन्हें निवस्त्र करके गांव में घुमाने का आदेश जारी किया था। उन्हें उनके भाई के अपराध की सजा दी जानी थी। उनका भाई एक ऊंची जाति की महिला के साथ भाग गया था। पांचवा, बेटी को जमीन देने पर समाज से बहिष्कार किया। अगस्त 2021 में भी खाप पंचायतों ने राजस्थान के भीलवाड़ा में एक ऐसा ही तुगलकी फरमान सुनाया। बुजुर्ग महिला पर 40 लाख का जुर्माना लगाकर उसे समाज से बहिष्कृत कर दिया गया। बुजुर्ग महिला की गलती ये थी कि वह महिला अपनी तीन बेटियों के नाम जमीन करना चाहती थी, लेकिन महिला के ससुराल वाले यह नहीं चाहते थे। खाप पंचायतों को ऐसे फैसलों की ताकत कहां से मिलती है? खाप को असली ताकत उससे जुड़े लोगों और उनके बीच खाप की सर्वमान्यता से मिलती है। किसान आंदोलन को सफल बनाने में खापों ने काफी अहम भूमिका निभाई थी। इसके कारण केंद्र सरकार ने जो तीन कृषि कानून वापस लिए, उन्हें खापों के प्रभाव का भी एक वजह माना जाता है। उत्तर भारत के पांच राज्यों की राजनीति को खाप सीधे प्रभावित कर सकती है। यही वजह है कि हर राजनीतिक दल खाप प्रधानों से बेहतर रिश्ता बनाए रखता है। तो आज आपने समझा कि khap panchayat क्या है, इनका इतना प्रभाव क्यों है, क्यों वो राजनीतिक प्रेशर बनाने में कामयाब होती है और कैसे अपने समाज को एकजुट रखने में कामयाब रहती है, और क्यों फिर उन खाप पंचायतों के चौधरियों का, प्रधानों का इतना सम्मान होता है। कितना आप पर खापों के बारे जानते थे, कितना आप इनके बारे आज एसएनए में जाना है, हमें जरूर बताइएगा और बने रहिएगा Haryana आज के एसएनए के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद एसएनए के लिए यशपाल कंचन।